तो स्वागत है आप सबका हमारे चैनल में जिसका नाम है Dr Tech Vlogger। तो हम हेल्थ एंड मेडिकल सेंटर में पिछले वीडियो में हम बात किए थे हमारे एब्डोमिनल एओर्टा, थोरासिक एओर्टा और ये सब एओर्टा आपके कौन से कौन से चेस्ट माने सीने के और पेट के मसल को सप्लाई करते हैं आर्टरी। तो इस टॉपिक में अगर आप लोग बोर्ड वीडियो नहीं देखे हो तो आई बटन में क्लिक करिए और जाके देख लीजिए। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे हमारे पेल्विस और लोअर लिम्ब में जितने सारे मसल आते हैं और उनके Arterial supply और मेन मेन ब्रांच जो होते हैं उसके बारे में जितना हो सके उतना कोशिश करूंगा बताने के लिए। तो शुरू करते हैं हमारे पेल्विस मतलब कमर। कमर के अंदर में बाहर में जितने सारे मसल होते हैं उनसे एक एक करके शुरू करते हैं। तो अंदर से शुरू करते हैं। अंदर में जो बेसिक मसल आते हैं उनमें से आते हैं आपका प्यूबोरेक्टलिस, प्यूबोकोक्सीजियस, इस्चियोकोक्सीजियस, इलियोकोक्सीजियस, coccygeus in general muscle और लिवेटर एनाई। तो ये सब जो मसल का ग्रुप होते हैं पेल्विक फ्लोर में, तो इन सबको सप्लाई करते हैं आपका इंफीरियर ग्लूटियल आर्टरी, ठीक है। अब ये इंफीरियर ग्लूटियल आर्टरी कहाँ से आया, सुपीरियर क्यों नहीं आया, सभी आएगा पर थोड़े देर में हम बात करेंगे। फिर हमारा जो गांड का छेद होता है एनस, एनस के चारों ओर दो स्फिंक्टर होते हैं, ठीक है, एक सामने में एक बाहर में। तो स्फिंक्टर एनाई एक्सटर्नस जो बाहर में है और थोड़ा अंदर में जो है स्फिंक्टर एनाई इंटरनस। तो स्फिंक्टर एनाई एक्सटर्नस इंटरनस ये सब बारे में मैंने अगर आप समझ में नहीं आ रहे तो पुराने वीडियो जाके देख लो, समझ में आ जाएगा। इन दोनों को सप्लाई करते हैं आपका इंफीरियर रेक्टल आर्टरी, ठीक है। अब inferior rectal artery, inferior gluteal artery, इस सब के बारे में हम बात करेंगे। तो पेल्विक फ्लोर का जो बेस, पेल्विक बेस जो है, पेल्विक फ्लोर, उसके थोड़ा सामने आते हैं, थोड़ा ऊपर जाते हैं तो आपको क्या मिलता है, यूरेथ्रल स्फिंक्टर, ठीक है। तो स्फिंक्टर यूरेथ्रा या यूरेथ्रल स्फिंक्टर जो होते हैं हमारे पेशाब के नाली के चारों ओर रहते हैं। उसके साथ हमारे लंड में, लड़कों का जो लंड होता है पेनिस, पेनिस में जो मसल रहते हैं आपका बल्बोस्पॉन्जियोसस, इस्चियोस्पॉन्जियोसस, ये सब स्पेशल मसल है। हमारे नॉर्मल स्केलेटल मसल या कार्डियक मसल या स्मूथ मसल जैसा नहीं है, थोड़ा बहुत ज़्यादा ही स्पेशल मसल है, तो इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। तो ये जो मसल होता है इनको सप्लाई करते हैं आपका पुडेंडल आर्टरीज, ठीक है। अब ये पुडेंडल आर्टरीज कहाँ से आया इस सब बारे में हम बात करेंगे थोड़े देर में, ठीक है। कमर के ऊपर में अंदर की तरफ से क्या क्या रहता है आपका, iliacus, iliopsoas, psoas major, psoas minor, ठीक है। ये चार मसल रहते हैं। तो ये चारों का ब्लड सप्लाई कैसे होता है, पहले आपका इलियोसोआस, ठीक है, इलियोसोआस और इलियाकस, ये दो मसल करीब करीब रहते हैं, ठीक है। तो दोनों मसल को सप्लाई करते हैं आपका मीडियल सर्कमफ्लेक्स Femoral artery, ठीक है। अब मीडियल सर्कमफ्लेक्स Femoral artery कहाँ से आया, लेटरल क्यों नहीं आया, Femoral artery कहाँ से आया, ये सब हम बात करेंगे थोड़े दूर में, ठीक है, <clears throat> थोड़े देर में बात करेंगे। उसके बाद मैंने क्या बोला, psoas major, psoas minor, psoas major minor दोनों मसल आपको सप्लाई करता है इलियोलंबर आर्टरी, ठीक है।
अब अंदर वाला हिस्सा खत्म, बाहर आते हैं, ठीक है। कमर के हड्डी के बाहर में भी बहुत सारे मसल रहते हैं। कमर के बाहर में रहने वाले मसल जो होते हैं इनमें से पहले आते हैं आपका ग्लूटियस मैक्सिमस मीडियस मिनिमस, ठीक है। मैक्सिमस बाहर में रहता है, मैक्सिमस के अंदर मीडियस, मीडियस के भी अंदर मिनिमस। नहीं समझ रहे हो तो पुराने वाले वीडियो देख लो, मसल वाला वीडियो में, मसल वाला पार्ट में मैंने डिटेल्स में बात कर चुका हूँ। तो ग्लूटियस मैक्सिमस, मीडियस और मिनिमस तीनों मसल को सप्लाई करते हैं आपका सुपीरियर ग्लूटियल और इंफीरियर ग्लूटियल आर्टरी, ठीक है। आगे में आते हैं आपका टेंसर फासिया लाटा, ठीक है। टेंसर फासिया लाटा ये हमारे लेटरल साइड में रहता है, ठीक है। तो टेंसर फासिया लाटा को सप्लाई करते हैं आपका लेटरल सर्कमफ्लेक्स Femoral artery, ठीक है। जैसे मैंने पहले बताया था हमारे मीडियल सर्कमफ्लेक्स Femoral artery, वैसे ही लेटरल भी होता है। लेटरल सर्कमफ्लेक्स Femoral artery हमारे टेंसर फासिया लाटा मसल को सप्लाई करता है, बस और कुछ नहीं। Next piriformis muscle, superior gemellus, inferior gemellus, ठीक है, ऑब्टुरेटर एक्सटर्नस, इंटरनस, ये सब कुछ जो मसल होते हैं अंदर में, इन सबको सप्लाई करता है ऑब्टुरेटर ग्रुप ऑफ आर्टरी, ठीक है। ऑब्टुरेटर आर्टरी कहाँ से आया ये भी हम बात करेंगे थोड़ी देर में। तो ऑब्टुरेटर आर्टरी किस किस को सप्लाई करता है आपका superior gemellus, inferior gemellus, obturator externus, internus और आपका पायरिफॉर्मिस मसल, पांच मसल को सप्लाई करता है, ठीक है। तो <clears throat> ये सब चीज़ आपको मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये आपके एंट्रेंस एग्जाम में काम आएगा। दूसरा, अगर कोई एनाटॉमी जो आपका थ्योरी वाइवा प्रैक्टिकल होता है, थ्योरी में ज़्यादा नहीं आता है पर वाइवा में पूछा जाता है, ठीक है। तो वाइवा में आंसर देने के लिए या प्रैक्टिकल में लिखने के लिए थोड़ा आपको याद रखना पड़ेगा, बस इतना ही। थोड़ा आगे बढ़ते हैं, पेल्विक कमर वाला पार्ट सेक्शन खत्म और नीचे चलते हैं, ठीक है। तो थाई का जो सामने वाला पार्ट होता है एंटीरियर कंपार्टमेंट, जैसे मैंने मसल वाला सेक्शन में बताया था क्या क्या आता है आपका रेक्टस फिमोरिस, ठीक है, और क्या आता है रेक्टस फिमोरिस आता है, और आता है आपका सर्टोरियस, ठीक है, सबसे लंबा मसल हमारे शरीर का सर्टोरियस, रेक्टस फिमोरिस। फिर vastus group of muscle, vastus में क्या क्या आता है, वास्टस मीडियालिस जो मीडियल में रहते हैं, <clears throat> vastus medialis, vastus intermedius, vastus lateralis, ठीक है, तीन ग्रुप मसल होता है, सब बता चुका हूँ। तो ये जो पाँच छः मसल होते हैं हमारे थाई के सामने, इन सबको सप्लाई करते हैं आपका Femoral artery. Femoral artery हम बात करेंगे, Femoral artery अकेले ही इस पूरे कंपार्टमेंट को सप्लाई कर लेता है, ठीक है। इस कंपार्टमेंट को हम कहते हैं क्वाड्रिसेप्स ग्रुप ऑफ मसल, ठीक है। और फिर हम चलते हैं हमारे पीछे में, पीछे में क्या क्या आता है, पीछे में हैमस्ट्रिंग ग्रुप ऑफ मसल आता है, ठीक है। हैमस्ट्रिंग में आते हैं आपका बाइसेप्स फिमोरिस, सेमीटेंडिनोसस, सेमीमेम्ब्रेनोसस, ठीक है। तीन ही मसल आता है आपका बाइसेप्स फिमोरिस, सेमीटेंडिनोसस, मेम्ब्रेनोसस। अब ये तीनों मसल को एक एक करके बात करते हैं। पहले आपका बाइसेप्स फिमोरिस, बाइसेप्स फिमोरिस को सप्लाई करता है आपका इंफीरियर ग्लूटियल आर्टरी, ठीक है, इंफीरियर ग्लूटियल आर्टरी। फिर पॉप्लिटियल ग्रुप, popliteal artery का कुछ branch, popliteal artery, inferior gluteal artery, एक और आता है आपका परफोरेटिंग आर्टरी, ठीक है। फिर आता है आपका सेमी मेम्ब्रेनोसस, ठीक है, सेमी मेम्ब्रेनोसस थोड़ा सा डीप मसल होता है, इसको सप्लाई करता है आपका ये प्रोफंडा फेमोरिस, और आता है आपका इंफीरियर ग्लूटियल आर्टरी। उसी के साथ साथ एक और मसल रहता है साइड में जिसको हम कहते हैं सेमी टेंडनोसस, इसको भी सप्लाई करते हैं आपका परफोरेटिंग आर्टरीज और इंफीरियर ग्लूटियल आर्टरी। तो इंफीरियर ग्लूटियल आर्टरी बहुत सारे मसल को भी कवर करते हैं। एनीवे, तो इसके साथ आगे चलते हैं। इस आगे में क्या क्या आता है, अंदर में रहता है आपका एडक्टर ग्रुप ऑफ मसल, साथ में ग्रासिलिस, ग्रासिलिस मीडियल साइड में रहता है, ठीक है, मीडियल में, मीडियल में तो ग्रासिलिस, फिर adductor magnus, adductor brevis, adductor longus, ये सब जो मसल मैंने बताया था पुराने वीडियो में वो आगे देख सकते हो। तो ये चार पांच जो मसल होते हैं इसको सप्लाई करते हैं आपका ऑब्टुरेटर आर्टरी का कुछ कुछ ब्रांच होते हैं, ठीक है। फिर जब हम पैर में आते हैं, ठीक है, पैरों में क्या क्या आता है आपका टिबियलिस एंटीरियर, ठीक है, फिर एक्सटेंसर हेलोसिस लॉन्गस, फिर एक्सटेंसर डिजिटरम लॉन्गस, ठीक है। मतलब <clears throat> ये जो मेरा पैर है इधर में साइड में आता है आपका टिबियलिस एंटीरियर मसल, फिर एक्सटेंसर हेलोसिस लॉन्गस हेलक्स के लिए, फिर एक्सटेंसर डिजिटरम लॉन्गस बाकी उंगलियों के लिए, और आता है आपका फिबुलरिस टर्शियस, ठीक है, ये भी सामने रहते, तो सामने वाले कंपार्टमेंट के लिए आएगा एंटीरियर टिबियल आर्टरी। अब ये आर्टरी कहाँ से है ये भी हम बात करेंगे, अब थोड़ा सब्र करो। तो फिर हम चलते हैं पैर में पीछे की तरफ। पीछे की तरफ इस सेक्शन में क्या रहता है आपका triceps surae group of muscle, ठीक है। ट्राइसेप्स सूरी ग्रुप ऑफ मसल में सबसे ऊपर आता है आपका गैस्ट्रोक्नेमियस, उसके अंदर आता है आपका सोलियस, उसके भी अंदर आता है आपका प्लांटरिस ग्रुप ऑफ मसल, ठीक है। तो इन सब मसल के बारे में मैंने पुराने वीडियो में बात कर चुका हूँ, आप देख सकते हो। तो गैस्ट्रोक्नेमियस, सोलियस और प्लांटरिस, ये तीनों मसल को सप्लाई करता है आपका पोस्टीरियर टिबियल आर्टरी। अब पोस्टीरियर टिबियल आर्टरी कहाँ से है ये भी हम बात करेंगे। और एक स्पेशल आर्टरी होता है जिसको हम कहते हैं सुरल आर्टरी, कोई कोई इसको स्यूरल आर्टरी भी कहते हैं। स्यूरल बोलो, सुरल बोलो, जो भी बोलो चीज़ सेम ही है, ठीक है। तो ये आर्टरी भी कभी कभार सप्लाई कर लेते हैं। पॉप्लिटियस, पॉप्लिटियस कहाँ पर रहता है? पॉप्लिटियस हमारे घुटनों के पीछे में रहते हैं, ठीक है, इधर में। तो पॉप्लिटियस को सप्लाई करते हैं आपका popliteal artery. Popliteal artery कहाँ से है ये भी हम बात करेंगे। अब मैंने सामने में जैसे मसल बोला था ठीक उसी तरह पीछे में भी है, ठीक है। पीछे में क्या क्या आता है, टिबियलिस पोस्टीरियर, ठीक है, flexor hallucis longus, flexor digitorum longus, ठीक है। तो flexor hallucis longus, flexor digitorum longus, tibialis posterior, ये सब मसल को कौन सप्लाई करता है, पोस्टीरियर टिबियल आर्टरी, ठीक है। पोस्टीरियर टिबियल का कुछ ब्रांच होता है, ये सप्लाई कर लेता है, ठीक है। फिबुलरिस लॉन्गस, फिबुलरिस ब्रेविस, ठीक है, ये इस साइड में होता है, जिसको हम कभी कभी कहते हैं पेरोनियस लॉन्गस, पेरोनियस ब्रेविस, ठीक है, पेरोनियस फिबुलरिस सेम बात है। तो ये दोनों को सप्लाई करते हैं आपका फिबुलर आर्टरी, ठीक है, फिबुलर आर्टरी। और पैर में जितने सारे मसल होते हैं लगभग इधर में ख़त्म हो जाते हैं। अब बाकी जितने सारे मसल, ठीक है, डोर्सम में होता है, प्लांटर में, सोल में होते हैं, ये सब के सब मसल को सप्लाई करते हैं आपका लेटरल फिबुलर आर्टरी। फिबुलर तो लेटरल से में रहते हैं, तो लेटरल फिबुलर आर्टरी और planter arch होता है कुछ, ये भी हम बात करेंगे। इन सब का जो ब्रांच होता है आसपास उसके जितने सारे मसल है सबको सप्लाई हो जाता है, ठीक है। तो जैसे मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि एब्डोमिनल एओर्टा, एब्डोमिनल एओर्टा चार नंबर लंबर वर्टिब्रा, ठीक है, एल फोर पोजीशन में आके दो हिस्से में बढ़ जाता है। एक लेफ्ट साइड का Common Iliac artery, एक राइट साइड का Common Iliac artery, ठीक है, राइट साइड लेफ्ट साइड दो हिस्से में बढ़ जाता है, ठीक है। बढ़ने के बाद ये क्या होता है, ये आर्टरी जाते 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 हमारा जो सैक्रो इलियक जॉइंट है, ठीक है, मतलब इलियम पीछे की तरफ, सैक्रम हड्डी पीछे की तरफ और राइट साइड, ठीक है, दो साइड का दो पेल्विक बोन बीच में आपका सैक्रम। तो सैक्रम को लगने के लिए तो पेल्विक बोन का जो तीन पार्ट होता है उसका ऊपर वाला पेल्विक इलियम जो है ये आएगा। तो इलियम के साथ जब सैक्रम लगता है इसको हम कहते हैं इलियोसैक्रल या फिर <clears throat> सैक्रोइलियक जॉइंट, ठीक है। तो ये सैक्रोइलियक जॉइंट के जैसे ही करीब आता है, आते आते ही ये Common Iliac artery भी दो हिस्से में बढ़ जाता है, ठीक है। एक को हम कहते हैं External इलियक, दूसरे को हम कहते हैं इंटरनल इलियक, ठीक है। तो एक्सटर्नल वाला बाहर में रहता है, इंटरनल वाला थोड़ा अंदर में डीप में घुस जाते हैं, ठीक है। अल्टीमेटली क्या हुआ, एब्डोमिनल एओर्टा दो हिस्से में बट गया, Common Iliac राइट साइड का, लेफ्ट साइड का Common Iliac, ठीक है, right side left side common iliac common iliac. मैंने चुन लिया राइट साइड का, आप चुन सकते हो लेफ्ट साइड का, वो आपकी मर्जी। राइट साइड का Common Iliac artery भी दो हिस्से में बट गया आपका, External इंटरनल iliac artery, ठीक है। अब मैं इंटरनल की बात तो बिल्कुल भी नहीं करूंगा, ये बहुत बाद में आएगा, एक्सटर्नल की बात कर रहा हूँ। एक्सटर्नल में क्या हुआ, जब ये इंग्विनल लिगामेंट है, इंग्विनल लिगामेंट का एरिया तक जब रहते हैं इसको हम कहते हैं External iliac artery. जब ये इंग्विनल लिगामेंट क्रॉस करके और नीचे चला जाता है, साथ ही साथ इसका हम नेम चेंज करके इसको हम बोलते हैं Femoral artery, ठीक है, राइट साइड लेफ्ट साइड, ठीक है। तो External iliac artery का ही कंटिन्यूशन होता है Femoral artery. अब ये Femoral artery का ब्रांच क्या क्या आता है, सुपरफिशियल सर्कमफ्लेक्स आर्टरी, दूसरा superficial external pudendal artery, deep external pudendal artery, profunda femoris artery, ठीक है। अब ये प्रोफंडा फेमोरिस आर्टरी क्या करता है, medial circumflex femoral artery, lateral circumflex femoral artery, ठीक है। एरेक्टर मैग्नस क्या करता है, हमारे जो ये मीडियल बॉर्डर होता है फीमर का, इसके बीच बीच में बीच बीच में थोड़ा थोड़ा गैप रखता है, ठीक है, खिड़की जैसा, खिड़की या विंडो जैसा थोड़ा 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 गैप रखता है। इसी गैप से आपका परफोरेटिंग आर्टरीज जितने सारे होते हैं वो आस आर पार चले जाते हैं, डिसेंडिंग जेनिकुलर आर्टरी, ठीक है। लास्ट वाला जो हाइटस होता है चार नंबर, ये Femoral artery का जो लास्ट पार्ट होता है <clears throat> ये क्या होता है, इतने सारे ब्रांच देकर ये पीछे से घुस जाता है, ठीक है, medially posteriorly downward, posteriorly downward चला जाता है, ठीक है, इधर से जाता है पोस्टीरियरली डाउनवर्ड चला जाता है, ठीक है, डाउनवर्ड जाके ये पॉप्लिटियस मसल के अंदर घुस जाता है, मतलब पूरा अंदर नहीं, थोड़ा डीप में। मान लो ये पॉप्लिटियस मसल है, मान लो ये मेरा घुटना है, ठीक है, घुटने का पीछे वाला एरिया, पॉप्लिटियस मसल इधर है, आर्टरी पॉप्लिटियस मसल और जो घुटना है इसके बीच में घुस जाता है, ठीक है, एकदम अंदर में, जहाँ जिसलिए आपका ये जो पॉप्लिटियस मसल है ये आर्टरी को कवर करता है या थोड़ा प्रोटेक्ट करता है, एनीवे। तो इसके ज़रिए इसका नाम हो जाता है आपका popliteal artery, ठीक है। इस सब के बाद popliteal artery क्या होता है, पीछे में जाके फिर से दो हिस्से में बढ़ जाता है। एक होता है आपका एंटीरियर टिबियल आर्टरी, दूसरा होता है आपका टिबियोपेरोनियल ट्रंक, ठीक है। तो <clears throat> पहले बात कर लेते हैं कॉम्प्लिकेटेड कॉम्प्लिकेटेड जो है आपका टिबियोपेरोनियल ट्रंक। टिबियोपेरोनियल ट्रंक से ओरिजिन होता है आपका सुरल आर्टरी। सुरल आर्टरी जो मैंने पहले बताया था, सुरल आर्टरी। फिर आते हैं आपका median superior genicular artery, median inferior genicular artery हो गया। इसके बाद आता है आपका लेटरल सुपीरियर जेनिकुलर आर्टरी, उसके बाद लेटरल इंफीरियर जेनिकुलर आर्टरी हो गया। उसके बाद आता है मीडियन जेनिकुलर आर्टरी हो गया। उसके बाद बाद कभी कभी आता है आपका फिबुलर आर्टरी, जो फिबुला के साइड में रहते हैं पीछे में, तो ऐसा है, ठीक है। तो ये पोस्टीरियर टिबियल आर्टरी क्या होता है, पोस्टीरियर टिबियल आर्टरी जो मैंने बोला था ये आपका टिबियोपेरोनियल ट्रंक का पहला ब्रांच होता है, ये ब्रांच नीचे की तरफ बढ़ता है, ठीक है, नीचे की तरफ एकदम डीप कंपार्टमेंट में जाके बढ़ता है। बढ़ते बढ़ते क्या होता है, आस पड़ोस के मसल जितने होते हैं और सबसे नीचे जाके जो हमारे सोल है, मतलब पैर का एकदम नीचे वाला एरिया, लास्ट एरिया, ठीक है, तो इसमें जो मसल आता है इसको भी कभी कभार सप्लाई कर लेते हैं, ठीक है। डीप में जाके एक आर्च फॉर्मेशन होता है, ठीक है। जैसे मैंने बताया था आपको, ये हाथ में जाके क्या होता है, हमारे distal radial artery, ulnar artery जो कि जाके आपका प्रॉक्सिमल और डिस्टल आर्च फॉर्मेशन करता है, या फिर सुपरफिशियल या डीप पामर आर्च फॉर्मेशन करता है। पाम तो इधर में हो गया, इधर में रह गया प्लांटर, तो ये भी आपका planter arch फॉर्मेशन में मदद करता है। अब रह गया आपका फिबुलर आर्टरी। फिबुलर आर्टरी क्या करता है, इधर में जो अभी मैं बताया था आपको फिबुलर Fibularis anterior, fibularis posterior muscle जो होता है, ये दोनों मसल को सप्लाई करता है। और कभी कभार हमारे ये लेटरल साइड में जो पैर होते हैं इसके मसल को भी <clears throat> इधर में जो मसल रहते हैं इसको भी सप्लाई कर लेता है। तो ये जो एंटीरियर टिबियल आर्टरी बच गया है, ये एंटीरियर टिबियल आर्टरी क्या करता है, रहता तो पीछे में, ठीक है। अब नाम है एंटीरियर, मतलब इसको सामने आना पड़ेगा। कैसे आएगा? ये जो टिबिया और फिबुला दोनों हड्डी है, इस दोनों हड्डी के बीच में रहता है आपका इंटरोशियस मेम्ब्रेन, ठीक है। ये मेम्ब्रेन को छेद करके सामने की तरफ बढ़ता है, एकदम सामने के एंटीरियरली डाउनवर्ड, ठीक है, मतलब डाउनवर्ड फॉरवर्ड मूवमेंट होता है, ठीक है। तो ऐसे मूवमेंट में क्या करता है, ये आर्टरी कुछ कुछ ब्रांच देती है, जैसे posterior anterior, posterior tibial recurrent artery, सामने में एंटीरियर टिबियल रिकरेंट आर्टरी, ठीक है। इतना हो गया। इतना होने के बाद जब थोड़ा और नीचे जाता है, नीचे में इधर उधर मसल रहते हैं एंटीरियर कंपार्टमेंट में, ठीक है। एंटीरियर कंपार्टमेंट में जितने सारे मसल रहते हैं इसको भी सप्लाई करते हैं। अब थोड़ा और नीचे जाके क्या होता है, ये जो मीडियल मेलुलियस है, फिर मीडियल मेलुलियस, लेटरल मेलुलियस, ये मीडियल लेटरल दोनों मेलुलियस के आसपास जितने मसल रहते हैं इसको भी सप्लाई करते हैं, ठीक है। तो इस आर्टरी का क्या क्या आता है ब्रांच, पहला एंटीरियर टिबियल रिकरेंट आर्टरी, दूसरा पोस्टीरियर टिबियल रिकरेंट आर्टरी, खत्म। तीसरा मस्कुलर ब्रांचेस, जितने सारे मसल है इधर में सबको कवर कर लेते हैं। जब थोड़ा और नीचे जाता है ये क्या करता है, एंटीरियर मीडियल मेलुलियस या फिर एंटीरियर मीडियल मेल्यूलर आर्टरी, और लेटरल में एंटीरियर लेटरल मेल्यूलर आर्टरी, ठीक है। दोनों मेल्यूलस का सामने जो मसल रहते हैं इसको ही कुछ ना कुछ सप्लाई करते हैं उसके ब्रांच से। इतना सब कुछ होने के बाद एंटीरियर टिबियल आर्टरी क्या करता है, ये जो हमारा फर्स्ट मेटाटार्सल बोन है, ठीक है, फर्स्ट मेटाटार्सल और सेकंड मेटाटार्सल, ठीक है, फर्स्ट सेकंड, ये दोनों मेटाटार्सल हड्डी के बीच में घुस जाता है। जब दोनों हड्डी के बीच में घुस जाता है, इसका नाम चेंज होकर रखता है आपका डॉर्सलिस पेडिस आर्टरी, ठीक है। ये डॉर्सलिस पेडिस आर्टरी बहुत सारे ब्रांच देते हैं, क्योंकि इधर में लुम्ब्रिकल्स मसल आता है, फिर प्लांटर इंटरोसाई, डॉर्सल इंटरोसाई मसल आते हैं, ठीक है। इतने सारे मसल को कवर देने के बाद ये क्या होता है, थोड़ा नीचे चला जाता है, ठीक है, डाउनवर्ड चले जाते हैं। डाउनवर्ड जाने के बाद जब ये सोल की तरफ जाता है, मतलब ऊपर से जाते जाते ये अंदर से घुस के ये नीचे से चला गया, ठीक है। अब नीचे से ऑलरेडी पोस्टीरियर टिबियल आर्टरी एक आर्च फॉर्मेशन कर रहा है, साथ में ये <clears throat> डॉर्सलिस पेडिस आर्टरी भी ऊपर से नीचे आके ऐसे आर्च फॉर्मेशन करता है, ठीक है। एक तो पोस्टीरियर टिबियल आर्टरी ऐसे जाके आर्च फॉर्मेशन कर दिया, ठीक है, ऐसा आर्च हो गया, बैंड हो गया। ऊपर से ये डॉर्सलिस पेडिस आके ऐसे बैंड हो गया, बैंड हो गया ना, ऐसे करके बैंड हो गया। तो दोनों मिलके जो आर्च फॉर्मेशन करते हैं इसका नाम होता है planter arch. Planter arch आपका पोस्टीरियर टिबियल आर्टरी और डॉर्सलिस पेडिस आर्टरी फॉर्मेशन करता है, ठीक है।
तो ये planter arch क्या करता है, planter arch आपका सोल में जितने सारे मसल्स है, ठीक है, first layer, second layer, third layer, fourth layer, layer में जितने सारे मसल्स होते हैं सबको सप्लाई करता है, ठीक है। तो इतने सारे वीडियो में आपने क्या सीखा, आपने क्या सीखा? <clears throat> तो इतने सारे वीडियो में आपने क्या सीखा, जगह चेंज होता है, नाम भी चेंज हो जाता है, पर आर्टरी सेम रहता है। जैसे में आपका आता है आपका सबक्लेवियन। सबक्लेवियन क्या होता है, आर्च ऑफ एओर्टा या फिर ब्राकियोसेफेलिक ट्रंक जगह से ओरिजिन होता है, ठीक है। जब तक ये स्केलिनी मसल तक, स्केलिनी एंटीरियर मसल तक आता है, इसको हम कहते हैं फर्स्ट ऑर्डर या फिर प्री स्केलेनस पार्ट। जब स्केलिनी एंटीरियर से लेके स्केलिनी मीडियस तक जो बीच वाला बॉर्डर होता है और उसके साथ साथ जो फर्स्ट पिंजरे का हड्डी होता है, ठीक है, फर्स्ट रिब, इसका जो लेटरल बॉर्डर होता है, जब तक ये लेटरल बॉर्डर क्रॉस ना करता है, इसको हम कहते हैं मिड स्केलेनस। जब भी ये बॉर्डर क्रॉस करके इसको हम कहते हैं पोस्ट स्केलेनस। पोस्ट स्केलेनस <clears throat> क्या होता है, ये जो बॉर्डर करके थोड़ा आगे बढ़ता है, इसको हम कहते हैं एक्सिलरी आर्टरी। चीज खून के जाने का रास्ता एक ही है, सिर्फ नाम बदल गया, एक्सिलरी। एक्सिलरी जब ये टेरिस मेजर मसल का जो बॉर्डर होता है ये क्रॉस कर लिया, साथ ही साथ इसका नाम चेंज हो गया ब्राकियलिस आर्टरी, ठीक है। ब्राकियलिस आर्टरी क्या होता है, जब ये हमारे क्यूबिटल फोसा में आता है, ये दो हिस्से में बढ़ जाता है, एक रेडियल आर्टरी, अल्नर आर्टरी, खत्म। अल्नर आर्टरी, रेडियल आर्टरी दोनों में <clears throat> दोनों क्या करते हैं, ये पाम, पाम में जाके सुपरफिशियल और डीप पामर आर्च फॉर्मेशन करता है, खत्म। एग्जैक्टली उसी तरह पेट में भी होता है, एब्डोमिनल एओर्टा दो हिस्से में बढ़ जाता है आपका, Common Iliac राइट साइड में, लेफ्ट साइड में Common Iliac, ठीक है, कॉमन Common Iliac बढ़ जाता है। अब ये <clears throat> Common Iliac artery भी दो हिस्से में बढ़ जाता है, External iliac, इंटरनल इलियक। अब External iliac भी क्या होता है, ये <clears throat> अब ये External iliac क्या होता है, External iliac आपका femoral artery फॉर्मेशन करता है इंगुइनल लिगामेंट क्रॉस करके। Femoral artery क्या होता है, femoral artery थोड़ा जितना सारा ब्रांच हो सके उतना दे देते, परफोरेटिंग ब्रांच होके चार नंबर जो हाइटस होता है, ठीक है, एडक्टर मैग्नस का जो चार नंबर छेद होता है, इधर से घुस जाता है, इधर से घुस के पीछे चला जाता है, पीछे में जाने के बाद क्या होता है, popliteal artery बन जाता है। कहाँ से आया था आपका External iliac artery, चेंज हो गया femoral artery, चेंज हो गया popliteal artery. Popliteal artery आपका एंटीरियर और फिबुलर यानी टिबियो पेरोनियल टिबियो पेरोनियल ट्रंक देते हैं। टिबियो पेरोनियल ट्रंक तो खत्म हो जाता है, पर ये आर्टरी कंटिन्यू होते होते सामने में चला आता है एंटीरियर टिबियल आर्टरी, फिर से ये सामने चला जाता है, ये डोर्सलिस पेडिस होता है, ठीक है। डोर्सलिस पेडिस होने के बाद जो टिबियो पेरोनियल ट्रंक था इसका मेन आर्टरी जाता है आपका पोस्टीरियर टिबियल आर्टरी, ठीक है। एंटीरियर पोस्टीरियर टिबियल आर्टरी मिलके फॉर्म करता है आपका planter arch, ठीक है।
तो एक्सटर्नल का जर्नी इधर ही खत्म हो जाता है। अब रह गया है आपका External iliac artery, ठीक है। अभी तक मैं जितना सारा वीडियो <clears throat> अभी तक मैं जितना सब कुछ बात किया हूँ सब कुछ एक्सटर्नल पर था। अब बात करते हैं External iliac artery का fate क्या होता है, ये क्या करता है। ये बहुत सारे ब्रांच देते हैं। External iliac artery बहुत सारे ब्रांच देते हैं। जैसे सामने की तरफ बात कर लेते हैं, सामने की तरफ आता है हमारे वेसाइकल, वेसाइकल मतलब हमारा ब्लैडर। तो ब्लैडर के लिए आता है आपका superior vesical artery, inferior vesical artery, बीच में आता है हमारे अम्बिलिकल आर्टरी। उसके बाद क्या होता है ऑब्टूरेटर आर्टरी। जैसे मैंने पहले बताया था कि ऑब्टूरेटर आर्टरी का कहाँ से आता है, obturator artery internal iliac artery का एक ब्रांच होता है, ठीक है। अब स्पेशल आता है कुछ लड़कियों में, क्योंकि लड़कियों में ऑर्गन्स कुछ एक्स्ट्रा होते हैं, जैसे वेजाइना, यूटेरस। वेजाइना बोले तो लड़कियों का चूत, यूटेरस बोले तो गर्भाशय, वेजाइना यूटेरस, इस बारे में हम बाद में बात करेंगे। अब इनके लिए आर्टरी क्या आता है, External iliac artery सप्लाई करता है वेजाइना के लिए वेजाइनल आर्टरी, यूटेरस के लिए यूटेराइन आर्टरी, ठीक है। तो <clears throat> ऐसा है। और भी आते हैं। तो External iliac artery एक और ब्रांच देते हैं जिसको हम कहते हैं इंटरनल pudendal artery, ठीक है। तो इस ब्रांच का भी बहुत सारे ब्रांच होते हैं, जैसे पहले आते हैं आपका इंफीरियर रेक्टल आर्टरी, ठीक है। सुपीरियर वाला इंफीरियर मेसेंट्रिक से आता है, मिडिल वाला फिमोरल से आता है, इंफीरियर वाला इंटरनल इलियाक से आता है, ठीक है, मतलब इंटरनल pudendal artery से आता है, ठीक है। तो इंफीरियर रेक्टल आर्टरी इधर से आ रहा है। दूसरा पेरिनियल आर्टरी, ठीक है, ये जो <clears throat> हमारा पेल्विक बेस होता है, ठीक है, पेल्विक फ्लोर का जो बेस होता है, इसको हम कभी कभार कहते हैं पेरिनियम। पेरिनियम मतलब हमारा बाहर वाला हिस्सा, ठीक है। तो इधर में जितने सारे मसल आता है, ऑर्गन्स रहते हैं, सबको सप्लाई करते हैं ब्रांच ब्रांच देके, ये आपका पेरिनियल आर्टरी। तीसरा स्पेशल एडिशन में लड़कियों के लिए होता है, लड़कियों का जो चूत होता है वेजाइना, वेजाइना के सामने एक पार्ट होता है, इसको हम कहते हैं क्लिटोरिस। क्लिटोरिस वेजाइना मतलब लड़कियों का सबसे ज़्यादा सेंसिटिव पार्ट होता है, ठीक है। तो इसमें ब्लड सप्लाई करता है। लड़कों में क्या करता है, लड़कों का जो ग्लांस होता है, पेनिस होता है, ठीक है, लंड, लंड में सप्लाई करता है आपका ये इंटरनल pudendal artery. पीछे में आता है आपका इंफीरियर ग्लूटियल आर्टरी, ठीक है। तो जैसे मैंने पहले बताया था, सुपीरियर ग्लूटियल आता है आपका फिमोरल से और इंटरनल इलियक से आता है आपका इंफीरियर ग्लूटियल आर्टरी, ठीक है। तो इंफीरियर ग्लूटियल आर्टरी पोस्टीरियर में दो आता है, एक आपका इंफीरियर ग्लूटियल आर्टरी, दूसरा आता है आपका लैटरल सैक्रल आर्टरी, ठीक है। इंफीरियर ग्लूटियल आर्टरी क्या हुआ, मैंने जो पहले बताया था आपको, सुपीरियर ग्लूटियल आर्टरी आता है आपका फिमोरल ब्रांच से, ठीक है। तो इंफीरियर ग्लूटियल आर्टरी है आपका एंड इंटरनल इलियक से। एक और होता है आपका लैटरल सैक्रल आर्टरी, मतलब मीडियन सैक्रल कहाँ से आ रहा था, एब्डोमिनल एओर्टा, याद है मैंने बताया था आपको, abdominal aorta, left common iliac, right common iliac, दोनों Common Iliac के बीच में जो पार्ट होता है इधर से आता है आपका मीडियन सेक्रल आर्टरी, ठीक है। मीडियन हो गया तो आपका ठीक है <clears throat> सेक्रम के सामने जो मसल रहते हैं वो कवर हो चुका है। अब सेक्रम के साइड साइड में जो मसल रहते हैं उसका क्या, उसको सप्लाई करने के लिए आता है आपका lateral sacral artery, internal iliac का ब्रांच। तो <clears throat> घुमा फिरा के आपका Common Iliac का जो दो पार्ट होता है एक्सटर्नल इंटरनल, दोनों पार्ट खत्म हो चुका है। उसी के साथ हमारे लोअर लिम्ब का जो Arterial supply होता है वो भी खत्म हो चुका है, ठीक है। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।